तो हेलो फ्रेंड्स, इस वाली वीडियो में मैं आप सभी को ये शो करने वाला हूँ कि आखिर यहाँ पे हम HyperOS two point ओ में iOS recents यानी कि न्यू पाइलअप recents को कब तक एक्सेप्ट कर सकते हैं। सो, यहाँ पे Xiaomi ने कल के दिन एक न्यू लॉन्चर बेटा को रिलीज़ किया था, जिसमें हमें ऑफिशियली कुछ न्यू फीचर्स देखने के लिए मिल चुके थे और ये बहुत ही बड़ी गुड न्यूज़ Xiaomi fans के लिए यहाँ पे देखने के लिए मिल जाती थी। इसके रिगार्डिंग मैं लॉन्ग वीडियो क्रिएट कर चुका हूँ कि कौन कौन से फीचर्स आप सभी को यहाँ पे देखने के लिए मिल चुके हैं। आप इस वाली वीडियो के बाद उस वाली वीडियो को भी जा कर के चेकआउट कर लेना। सो अब यहाँ पे कल के दिन यहाँ पे Xiaomi एक न्यू लॉन्चर बेटा को रिलीज़ करने वाली है जो HyperOS two point ओ का ही यहाँ पे होने वाला है और उसमें आपको यहाँ पे ऑफिशियली iOS के रिसेंट, जिसको यहाँ पे Xiaomi ने रीनेम कर दिया है न्यू पाइलअप recents में, वो आपको ऑफिशियली यहाँ पे देखने के लिए मिलने वाले हैं न्यू लॉन्चर बेटा अपडेट के साथ। अभी के लिए यहाँ पे Xiaomi के स्मार्टफोन्स में four point thirty nine point thirty six का एक स्टेबल वर्जन यहाँ पे चल रहा है और ये बहुत ही बड़ी गुड न्यूज़ Xiaomi fans के लिए मिल जाती है। सो अब आपको सिंपली एक दिन का वेट करना है। एक दिन के अंदर अंदर यहाँ पे Xiaomi इसको ज़रूर से रोलिंग आउट करेगी और ये हंड्रेड परसेंट कंफर्म हो चुका है कि यहाँ पे Xiaomi iOS recents को यानी कि न्यू पाइलअप recents को लॉन्च करने के लिए जा रही है। सो आप क्या यहाँ पे iOS recents के लिए अपने Xiaomi devices के लिए एक्साइटेड हैं? और ये केवल यहाँ पे HyperOS Android fourteen, HyperOS one point five Android fourteen and HyperOS two point o Android fourteen पर और एंड्रॉयड फिफ्टीन पर ही वर्क करेगा। So be ready to see the official iOS recents यानी कि new pile up recents in your Xiaomi smartphones. Comment now and subscribe now अगर आप यहाँ पे इसका वेट कर रहे हैं, क्योंकि A P के जब भी रिलीज़ हो होगा इसके रिगार्डिंग मैं लॉन्ग वीडियो क्रिएट कर दूंगा। So hit the subscribe button now and join my Telegram channel now अगर आपको यहाँ पे लेटेस्ट Xiaomi HyperOS two point o की न्यूज़ सबसे पहले यहाँ पे चाहिए तो।